नमस्कार, मैं प्राध्यापक डॉक्टर राजेंद्र रघुवीर देशपांडे from Pune, Maharashtra state, India, आप सबका मेरे Ayurveda Academy यूट्यूब चैनल में सहर्ष स्वागत करता हूं। मैं आयुर्वेद में एमडी हूं। हमारे Ayurveda Academy में बहुत सारे डॉक्टर्स ऑनलाइन कंसल्टेशन हैं। आज की दवा है अश्वगंधादि घृत, that is a medicated घी। हाँ, औषधि ये तूप घृत है, ठीक है। इसमें घटक द्रव्य हैं अश्वगंधा, विदारी कंद, शतावरी। आप तो जानते हैं अश्वगंधा का लैटिन नाम क्या है, हाँ, विथेनिया सोमनीफेरा, ठीक है। शतावरी का नाम क्या है, एस्परेगस रेसिमोसस। तो ये, और गोखरू, टीनोस्पोरा, सॉरी गोखरू ट्राइबुलस टेरेस्ट्रिस नाम है उसका। अवल काठी है, आमलकी जिसको बोलते हैं। ज्येष्ठ मध है जिसको ग्लिसराइजा ग्लैब्रा कहते हैं। पुनर्नवा जो डायूरेटिक है, वाड़ा है, तृणपंचमूल है, एरंडमूल है, नींबू रस है और घी है। तो ये जब भी घी इस्तेमाल किया जाता है तो जो जिसके भी शरीर में धातु क्षयजन्य वात प्रकोप की शिकायत हो, डेफिशिएंसी सिंड्रोम बोलते हैं हमें उसके, विटामिन डेफिशिएंसी है, प्रोटीन डेफिशिएंसी, कार्बोहाइड्रेट डेफिशिएंसी, हाँ, protein calorie malnutrition, under nutrition, malnutrition, ये सब सब शिकायत में हमें अश्वगंधादि घृत याद आनी चाहिए, क्योंकि घृत जो है वह हमेशा वात विरोधी कार्य करता है और वात का जब चल गुण बढ़ जाता है, रुक्ष गुण बढ़ जाता है, तो ये घृत काम करता है, ठीक है। इसमें से अश्वगंधा, शतावरी, गोखरू, अवलकाठी, इसको रसायन भी बोलते हैं। ये चारों से हम रसायन चूर्ण मार्केट में मिल जाता है। हाँ, रसायन घनवटी, रसायन चूर्ण घनवटी, इसमें क्या है, अश्वगंधा, शतावरी, गोखरू, अवलकाठी। तो मेरे कहने का मतलब है इसमें चार चार पांच पांच रसायन द्रव्य है, टॉनिक्स है। हाँ, ये शरीर को क्या करेगी, बिल्कुल स्ट्रांग बनाएगी, सब धातु को स्ट्रांग बनाएगी। तो अश्वगंधादि घृत एक ही वाक्य में हमें कहना है तो उत्कृष्ट बल्य है। This is the most nourishing food, it's like a food supplement to your body. Jin patient में किसी भी वजह से, बीमारी की वजह से या कुछ खाने पीने की वजह से या लाइफस्टाइल गंदी होने के कारण जो भी वीकनेस आता है, डेबिलिटी आती है, मसल्स काम नहीं करते, हमेशा दर्द होता है, पीठ में दर्द, पैर में दर्द, सिर में दर्द, यहाँ दर्द, वहाँ दर्द, दर्द का मतलब है वात प्रकोप। और जब भी वेदना है, दर्द है, वात प्रकोप है, तो उनके दो कारण हो सकते हैं। एक कारण होता है धातु क्षयजन्य, ये मतलब होता है डेफिशिएंसी सिंड्रोम, और दूसरा मतलब अंडर न्यूट्रिशन, और दूसरा होता है स्रोतोरोधजन्य, मतलब ऑब्स्ट्रक्शन हो गया हमारे शरीर में, आम निर्माण हो गया है, ओवर नरिशमेंट हो गई है, वो बात अलग है।
हम जब ashwagandhaghrita की बात करेंगे तो अंडर नरिशमेंट की आपको याद आनी चाहिए, ठीक है। इसमें से अश्वगंधा, विदारीकंद, शतावरी, आमलकी ये सभी द्रव्य शीत गुण के कारण हैं। तो स्तंभने शीतः, शरीर में रक्षण करना, जो भी जीवनावश्यक चीजें हैं उनको स्तंभन करना, रोकना, उनको डीजनरेट नहीं होने देना, टू प्रिवेंट डीजनरेशन इज स्तंभने शीतः, ठीक है। कटुपौष्टिक का मतलब है टॉनिक है, वातनाशक है। शरीर धातु के ह्रास होने के कारण जो शरीर में वात बढ़ जाता है, वात बीमारियां बढ़ती हैं, उनके लिए ये वात विकार के लिए ashwagandhaghrita एक बेहतरीन टॉनिक, बेहतरीन रसायन द्रव्य है, ये ध्यान से देखिए, ठीक है। फिलहाल उसका उपयोग आप जो लो वेट पेशेंट्स है, चाहे वो ट्यूबरकुलोसिस के कारण अंडर नरिशमेंट है, ट्यूबरकुलोसिस के कारण वेट लॉस है, या कैंसर की बीमारी की वजह से वेट लॉस है, या एच आई वी एड्स की वजह से वेट लॉस है, या चाहे हाइपरथायरॉयडिज्म की वजह से, आप तो जानते हैं हाइपरथायरॉयडिज्म में टी थ्री टी फोर बढ़ जाता है और पूरी मेटाबॉलिक प्रोसेस स्टिमुलेट हो जाती है। तो जहां भी डीजनरेशन ज्यादा हो, जहां भी ऑटो इम्यून डिसीजेस है, बिल्कुल आप ashwagandhaghrita का इस्तेमाल करना ही करना है आपको। यह ब्रेन के ऊपर भी काम करेगा, अल्जाइमर डिसीज में भी काम करेगा, पार्किंसोनिज्म में काम करेगा, मल्टीपल स्क्लेरोसिस में काम करेगा, मोटर न्यूरॉन डिसीज में भी काम करेगा, ठीक है। दूसरी बात, उसमें पुनर्नवा डायूरेटिक है, वाड़ा ठंडा ठंडा कूल कूल, हाँ, तृण पंचमूल, बहुत सारे ठंडे पर च-, गुण देने वाली चीजें, एरंड मूल है, लैक्सेटिव है, बेस्ट, टट्टी से उष्णता निकल जाएगी, गोखरू है, डायूरेटिक है, शतावरी शीत गुण है और, और अश्वगंधा है। ये शीत गुण के कारण पित्त प्रशमन करने का काम करती है। पित्त प्रशमन है ना, जो भी हीट बढ़ी है शरीर में, जिस जहां भी कारण हीट बढ़ जाती है, उष्णता बढ़ जाती है, तो उसमें यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होने की चांसेस, संभावना ज्यादा होती है। उसमें क्या हो जाता है, मूत्र कृच्छ्र बोलते हैं, मूत्र कृच्छ्र, पेनफुल मिक्चुरेशन, सदाह मूत्र प्रवृत्ति, बर्निंग मिक्चुरेशन हो जाता है, सरक्त मूत्र प्रवृत्ति, हिमेचुरिया हो जाता है। तो जो भी यूरिनरी ट्रैक्ट की प्रॉब्लम से किसी भी वजह से यूरिनरी, अ, ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया है, तो आपको ashwagandhaghrita देना ही होगा। उसके साथ साथ जैसे मैंने प-, पहले कभी कहा था कि फिरंग और उपदंश, सिफिलिस एंड गनोरिया, ये विनेरल डिसीजेस हैं। वेश्यागमन होने के कारण जो पेशाब की जो मार्ग है, वजाना है या पुरुषों में जननेंद्रिय है, उसमें ये इन्फेक्शन, अ, आ, आ जाता है और बहुत सारी तकलीफ होती है, दर्द होता है गनोरिया में, हाँ, फिरंग में तो अल्सर हो जाता है। तो इसके जो क्रॉनिसिटी आ जाती है, जब भी पुरानी हो जाती है ये बीमारियां, एक महीनों से साल से भर चलती रहती है, तो उसमें भी आपको ashwagandhaghrita देने से बिल्कुल लाभ मिलेगा, ठीक है। ये दो से चार चम्मच दवा तीन दफा आप पानी के साथ ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, मैं तो बहुत आसानी से आपको होम रेमेडी जैसी ये सब दवा बता दे बताते जा रहा हूँ। फिलहाल ये एजुकेशनल Video है, तो किसी भी बीमारी में यथावश्यक यथाकाल वैद्यकीय सलाह लेना जरूरत है। Ayurveda Academy को आप What's app कर सकते हैं 9226810630 for paid online consultation. ठीक है, मैं आप सबको आपके प्यार जताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। कृपा करके Video लाइक, शेयर और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और आगे जो भी आपको Video चाहिए वो कमेंट बॉक्स में लिखते जाइए। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।